केंद्रीय मंत्री संजीव बालयान हमारे साथ हैं और एक वो बिल लेकर के आए थे रिस्पांसिबल पेरेंटहुड को लेकर के, जिसकी बहुत चर्चा हुई और अब जिस ucc की बात सामने आ रही है उसमें भी एक बड़ा अहम पहलू है जनसंख्या का नियंत्रण। बालयान साहब, आपका ये जो बिल था इसका सबसे कोर इशू था जनसंख्या को कंट्रोल करना। तरीका क्या था, कैसे आप डिस्करेज करते, जनसंख्या बढ़ने से कैसे रोकते, इसमें क्या ऐसा प्रावधान रखा था?
देखिए, आज़ादी के बाद लगातार जनसंख्या नियंत्रण पर बातें हुई। सरकार की पॉलिसी रही है, चाहे वो कोई भी सरकार हो, कि हमें लोगों को एजुकेट करना है, हमें लोगों को समझाना है। क्योंकि भारत माँ जो भार सहन कर सकती है उसकी एक सीमा है। 140 करोड़ हम हो चुके हैं, शायद आज़ादी के समय 35-36 करोड़ थे, लेकिन 35-36 से समझाते समझाते हम 140 पे पहुंच चुके हैं। तो मेरा उस समय विचार था कि जब हम इतने पहुंच चुके हैं तो इसके बाद समझाने के अलावा इस पर कानून भी होना चाहिए। बहुत से करीब 34 के करीब प्राइवेट मेंबर बिल इस पर आए हैं अलग अलग तरीके से। 2018 में मैं रेस्पॉन्सिबल पेरेंटहुड एक्ट नाम से एक बिल लेकर आया था और उस समय पहली बार देश में 125 सांसदों ने उस पर अपनी सहमति व्यक्त की थी कि इस पर बहस होनी चाहिए और संसद में पास होना चाहिए, लेकिन उस समय वो बहस में नहीं आ पाया। इसमें बात यही है कि हम लोग, कुछ लोग हैं जो देश के बारे में सोच के 2 से अधिक बच्चे नहीं कर रहे, लेकिन एक बहुत बड़ा सेक्शन ऐसा भी है कि जिसके मन में बात बैठाई गई है कि नहीं बच्चे ज़्यादा होने चाहिए। तो कहीं
तो आपके इस बिल में ऐसा क्या प्रावधान है कि आप उसको डिस्करेज कैसे कर सकते हैं? क्या आपने इस बिल में रखा हुआ है जनसंख्या नियंत्रण के इस बिल में?
देखिए, जिस समय मैं बिल लेकर आया था उसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि जो 2 से ज़्यादा बच्चे करेंगे वो अपनी जिम्मेदारी पर करें, वो सरकार के ऊपर उसको बोझ ना बनाएं। सरकार टैक्स पेयर के पैसे से चलती है। जो टैक्स अगर मैं दे रहा हूँ या आप दे रहे हैं तो किसी दूसरे के बच्चों को पालने के लिए क्यों दे जो देश के बारे में नहीं सोच रहा। तो पहली बात तो ये थी कि जो भी सरकारी सुविधाएं, किसी भी तरह की सरकारी सुविधाएं, शौचालय बनने से लेकर सरकारी नौकरी तक, सरकारी ठेके तक होती है, तो एक तो वो उस व्यक्ति को ना मिले जो इतना इर्रेस्पॉन्सिबल है कि 2 से ज़्यादा बच्चे पैदा कर रहा है। दूसरा, उसे मताधिकार का भी अधिकार शायद नहीं होना चाहिए, जो मेरी तरफ से उस समय बिल में रखा गया था कि ये सब सरकारी सुविधाएं, मताधिकार समाप्त होगा तो ये कम से कम लोगों को लगेगा नहीं ज़्यादा बच्चे पैदा नहीं करने चाहिए। देश की सबसे बड़ी समस्या है जनसंख्या। अब इस बात को स्वीकार करें या ना करें, ये जो बढ़ती हुई भीड़ है, ये जो बढ़ता हुआ बोझ है, हम प्रधानमंत्री जी 3.5 करोड़ से ज़्यादा घर बना चुके हैं, 12 करोड़ से ज़्यादा शौचालय बन चुके हैं, लेकिन कब तक घर बनेंगे, कब तक वो करेंगे, कहीं तो हमें रोकना पड़ेगा। सारे देश की डेमोग्राफी फिर कई जगह से चेंज होने की सूचनाएं अलग अलग तरह से आती है, तो इतना जिम्मेदार हमें भारत के नागरिक के तौर पर होना चाहिए।
डेमोग्राफी चेंज ये बड़ा खतरा मानते हैं आप?
देखिए, कुछ भी चेंज होना वो तो एक उस बात का नुकसान तो है ही। और दूसरी बात यह है कि क्यों हो इतने ज़्यादा बच्चे, क्या आवश्यकता है? 140 करोड़ का देश हो चुका है, हमारे पास कितनी ज़मीन है पूरी दुनिया में से आप देखिए, हमें हमारे पास कितना पानी है दुनिया के मामले में देखेंगे, भीड़ आप चारों तरफ जाएंगे बढ़ते, तो कहीं ना कहीं तो इसको कंट्रोल करना पड़ेगा। और सिर्फ एजुकेशन से हम इसको कंट्रोल नहीं कर पाए, ये हमें स्वीकार करना पड़ेगा। ये जनसंख्या अभी विस्फोट की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इसे रोकना पड़ेगा।
आपके इस बिल की अभी क्या स्टेटस है और अब कैसे इस मुद्दे को आप आगे परसू करने का इरादा रखते हैं?
देखिए, बिल तो चूंकि 2018 में था, 2019 में जब पार्लियामेंट का नया वो हुआ तो बिल तो वहीं समाप्त हो चुका है। उसके बाद भी कई लोगों ने प्राइवेट मेंबर भी डाले हैं, चूंकि मंत्री के नाते मैं तो डाल नहीं सकता अब, लेकिन मैं इसका स्ट्रोंग आप कह सकते हैं इसका पक्षधर हूँ कि नहीं, इस पर कोई ना कोई कानून बनना चाहिए और जनसंख्या का नियंत्रण होना चाहिए।
आप आज भी ये आप मांगते हैं, मानते हैं कि दो से अधिक बच्चों में मताधिकार खत्म होने वाले प्रावधान होना
मैं तो मानता हूं कि दो से अधिक बच्चों पर कोई कानून बनना चाहिए, व्यक्तिगत राय मेरी यही है, और हमें इसे कहीं ना कहीं देश में आबादी को नियंत्रण में करना चाहिए।
चाहिए, जब मताधिकार नहीं रहेगा तो लोग डिस्करेज होंगे।
देखिए, बहुत सी बातें हैं, ऐसी मताधिकार है, सरकारी सुविधाएं हैं, कुछ न कुछ तो आप करेंगे। जब कानून बनाएंगे तो कानून, अगर मेरी आपकी लड़ाई होगी, अगर धारा नहीं लगेगी तो आप लड़ोगे मेरे साथ। कहीं ना कहीं कानून काम करे इसमें, उसमें सबसे सहमति के साथ मुद्दे तय हो सकते हैं कि क्या क्या हो, लेकिन इतने स्ट्रोंग तो होने चाहिए कि किसी भी व्यक्ति को लगे कि दो से ज़्यादा बच्चे पैदा करने का मुझे नुकसान होगा।
आपको जानकारी है कि आपका जो ये जो बिल है उत्तराखंड का जो बन रहा है Uniform Civil Code, जानकारी ये है कि उसका भी हिस्सा है आपका ये बिल?
ये मैं नहीं कह सकता, मुझे इस बारे में जानकारी नहीं है, लेकिन ये जरूर है कि मुद्दा देश के सामने सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है। मैं समझ
आप चाहेंगे कि Uniform Civil Code में इस बात का भी ध्यान रखा जाए जनसंख्या नियंत्रण का?
देखिए, ये चूंकि उत्तराखंड सरकार बना रही है अभी,
नहीं, हम अगर हम तो लॉ कमीशन जो देश में बन रहा है उसकी बात।
मैं तो चाहता हूं कि इसका हिस्सा बने या ना बने वो तो एक अलग बात है, लेकिन इस पर कानून होना चाहिए, मेरी व्यक्तिगत राय है।
शुक्रिया। डॉक्टर संजीव बालियान ये कहते हुए कि जनसंख्या विस्फोट की ओर देश बढ़ रहा है और इन्होंने जो बिल सामने रखा था उस बिल के बारे में ये क्लियर कहते हुए कि उसके जो मूलभूत तत्व थे वो आज भी बहुत ज़्यादा प्रासंगिक हैं और इस पर जल्दी से जल्दी एक कानून बनना चाहिए। मनीष उनियाल के साथ अभिषेक उपाध्याय, ABP News, Delhi.